studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों agniveer scheme या फिर Agnipath Scheme वापस से काफी चर्चा में आ गया है और यहां पर कई लोग ये कह रहे हैं कि क्या अब इसको खत्म कर दिया जाएगा, क्योंकि आपको पता है bjp के पास नंबर नहीं है, पूर्ण बहुमत नहीं है 272 का, और इसकी वजह से यहां पर जो अलाइज हैं वो प्रेशर डालने लग गए हैं। ये खबर आप देख सकते हो, after Samajwadi party even BJP ally JDU, Nitish Kumar की party takes aim at Agniveer scheme seeks review. तो इसके बारे में थोड़ा डिटेल से समझेंगे कि एग्जैक्टली मुद्दा क्या है, प्रॉब्लम क्या आ रही है यहां पर, स्पेशली बिहार के कॉन्टेक्स्ट में यहां पर जेडीयू क्यों प्रेशर बना रहा है agniveer scheme को लेकर। आपको काफी कुछ जानने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आप में से जो भी लोग यूपीएससी की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, हमारा जो नया बैच है तीन लैंग्वेजेस में आप देख सकते हो, ये टेंथ ऑफ जून से स्टार्ट हो रहा है। ये एक ऐसे बैचेस हैं जिसके अंदर आपको प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ की कंप्लीट प्रिपरेशन कराई जाती है। इसमें आपको personal mentorship, live classes, test series, even आपको 18 यूपीएससी के जो बुक्स हैं सभी वो आपके घर तक डिलीवर किए जाते हैं। तो आपको ज्वाइन करने के लिए हमारे वेबसाइट ऐप पर जाना है या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक दिया हुआ है और आपको चेकआउट के समय यूज करना है ये कोड ANKITLIVE, ताकि आप मैक्सिमम जो discount है वो ले सकें। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली चल क्या रहा है। जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि पिछले टर्म में bjp सरकार के द्वारा agniveer scheme जो लाया गया था वो वापस से स्पॉटलाइट में आ गया है। यहां पर bjp और साथ ही साथ आप कह सकते हैं कि जो एलाइज हैं उनके, जैसे जनता दल यूनाइटेड, वो यहां पर चाहती है कि इस स्कीम का Review किया जाए। यहां पर जेडीयू ने कहा है कि हम आपको अनकंडीशनल सपोर्ट देंगे सरकार बनाने में, लेकिन हमें इस स्कीम को लेकर डिस्कशन करना चाहिए। एक्चुअली आपने देखा होगा जेडीयू के एक स्पोक्स पर्सन है केसी त्यागी, उन्होंने यहां पर इसके बारे में मॉडिफिकेशन को लेकर कहा और साथ ही साथ यह बोला कि इलेक्शन के दौरान भी जो रिजल्ट सामने आया है उसमें भी हम इसका इंपैक्ट देख सकते हैं। एक्चुअली अगर आपने देखा होगा जो अभी रिजल्ट आया था उसमें कई राज्यों के अंदर bjp को सीट्स कम मिली हैं, जैसे आपने राजस्थान, हरियाणा में देखा होगा। तो इसका डायरेक्ट लिंक agniveer scheme से जोड़कर देखा जा रहा है कि वहां से सबसे ज्यादा जो लोग हैं आर्मी में रिक्रूट होते हैं और इसकी वजह से उन्होंने गुस्से में उनके खिलाफ वोट किया और इसी की वजह से यहां पर आप देख सकते हो जेडीयू का कहना है कि हमें इसको लेकर विचार करना चाहिए, जो खामी है उसमें थोड़ा सा बदलाव करने की कोशिश करनी चाहिए। ऑल्दो और भी कई सारे मुद्दे हैं एक्चुअली अगर आप देखोगे, जैसे यूसीसी हो गया, यूनिफॉर्म सिविल कोड, इसको लेकर जेडीयू का कहना है कि देखिए हम इसके सपोर्ट में हैं, लेकिन सभी के साथ बातचीत कर कर इसमें हमें निष्कर्ष पर जाना चाहिए। इसके अलावा भी आप देख सकते हो बिहार के अंदर एक और अलाई है bjp की, एलजेपी, और इनके जो लीडर हैं चिराग पासवान, उन्होंने भी यहां तक कह दिया कि इस स्कीम को हमें वापस से देखने की आवश्यकता है, वो भी इसके फेवर में है। ऑल्दो आपने देखा होगा चिराग पासवान ने अनकंडीशनल पूरा सपोर्ट किया है पीएम बन, अ, के लिए कि हम यहाँ पर पूरा अपना जो, अ, एलजेपी है पूरा पूरी तरह से सपोर्ट करेंगे, लेकिन इस स्कीम को लेकर कहीं ना कहीं डिस्कशन की आवश्यकता है। इनफैक्ट आपको याद होगा कि कांग्रेस पार्टी का जो घोषणा पत्र आया था उसमें उन्होंने कहा था कि अगर वो सत्ता में आते हैं तो इस स्कीम को स्क्रैप कर देंगे। ठीक है, तो क्वेश्चन हम यहां पर सबसे पहले कि Agnipath Scheme क्या है वो थोड़ा सा हम पहले जल्दी से देख लेते हैं। देखो 2022 में Agnipath Scheme को इंट्रोड्यूस किया गया था और इसमें क्या है, बेसिकली आर्मी, नेवी और इंडियन एयरफोर्स सभी में चार साल के कॉन्ट्रैक्ट पर रिक्रूटमेंट की तैयारी थी और इसमें छह महीने की ट्रेनिंग भी है, मतलब छह महीने की ट्रेनिंग और साढ़े तीन साल का सर्विस हो गया, तो टोटल मिलाकर चार साल तक का ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर रिक्रूटमेंट किया जाना था। और इसमें कौन लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं, बेसिकली जो यूथ है साढ़े सत्रह साल से लेकर इक्कीस साल के बीच में अगर उम्र है, आयु है, तो ही यहां पर वो रिक्रूटमेंट के अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अब क्या होगा, चार साल के बाद जब उनकी सर्विस खत्म होगी तो उसमें से 25% को परमानेंट रिक्रूटमेंट के तौर पर लिया जाएगा, मतलब परमानेंट जो आर्मी है उसके अंदर भेजा जाएगा और उसके बाद उनको जो रेगुलर बेसिस पर सैलरी है, बाकी चीजें हैं, वो उनको दी जाएगी। अब देखिए ये जो स्कीम लाई गई थी इसमें एक्चुअली क्या होता है कि आईएएफ और नेवी के अंदर जो महिलाएं हैं उनके लिए भी दरवाजे खोले गए। आर्मी के लिए तो आर्मी के अंदर महिलाओं के लिए दरवाजे तो 2019 में खोल दिए गए थे, लेकिन यहां पर बाकी सर्विसेज में भी खोले जा रहे हैं। खैर क्वेश्चन अब यहां पर यह है कि इस स्कीम को लाने की मंशा क्या थी, क्यों लाया गया। सरकार का यह कहना था कि हम चाहते हैं कि हमारी जो आर्म्ड फोर्सेज हैं उसमें जो प्रोफाइल है वो यूथफुल रहे, युवा उसके अंदर ज़्यादा हम देखना चाहते हैं, जो एवरेज एज है उसको थोड़ा सा हम कम करना चाहते हैं। साथ ही साथ सरकार का यह भी कहना था कि हम जितना ज़्यादा युवा इसके अंदर लेकर आएंगे, हमारी जो आर्म्ड फोर्सेज है वो और टेक सेवी बनेगी और मॉडर्न फाइटिंग फोर्स के तौर पर हम इसको देख पाएंगे। इसके अलावा यहां पर यह भी बताया गया कि चार साल के बाद बाकी की जो लोग परमानेंट वाले सर्विस में रिक्रूट नहीं होंगे हो पाएंगे, लेकिन स्टिल 75% जो लोग हैं वो अल्टीमेटली समाज में वापस जाएंगे, तो उनके अंदर डिसिप्लिन होगा, स्किल होगा कि वो कुछ कर सकते हैं। तो ये सरकार का कहना था। लेकिन इसके पीछे की एक और बड़ी मंशा जो सरकार डायरेक्टली नहीं कर रही थी, लेकिन स्टिल आप कह सकते हैं कई सारे एक्सपर्ट्स ने ये पॉइंट आउट किया कि सरकार का जो डिफेंस बिल है, डिफेंस जैसे पेंशन बिल हो गया, वो काफी ज्यादा बढ़ता जा रहा था। तो कहीं ना कहीं इसको देखते हुए सरकार चाहती थी कि जो बहुत सारा पैसा पेंशन वगैरह में चला जाता है उस, उसको वहां से हटाकर जो मॉडर्न वेपन्स हैं उसको खरीदने में लगाया जाए। तो ये सरकार का कहना था कि आज के डेट में मतलब आप समझिए कि हम हम सिर्फ ह्यूमन पावर के ऊपर डिपेंड नहीं हो सकते, ड्रोन्स हो गए, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं जो काफ़ी कॉस्टली आती हैं, उसके ऊपर हमें ज़्यादा फोकस करना चाहिए। खैर अगर हम स्कीम के बेनिफिट्स की बात करें तो देखो यहाँ पर जो रेम्यूनरेशन है अग्निवीर्स का, जिनको रिक्रूट किया जाएगा चार साल के लिए, उनकी सैलरी तीस हज़ार से स्टार्ट होगी और चालीस हज़ार तक हो जाएगी, मतलब चार साल के पीरियड के अंदर। तो ये उनका पूरा सैलरी होगा हर महीने का। फिर इसके अलावा हार्डशिप अलाउंसेज, रिस्क, ये सारी चीज़ें तो मिलेगी ही, लेकिन चार साल के बाद उनको सेवा निधि पैकेज भी मिलेगा, क्योंकि हर महीने उनके सैलरी में से थर्टी परसेंट कट किया जाएगा और वो कंट्रीब्यूशन जाएगा सेवा निधि के अंदर। इसमें क्या है कि चार साल के बाद जो अग्निवीर्स हैं उनको लगभग ग्यारह लाख से ज्यादा रुपए दे दिए जाएंगे विथ इंटरेस्ट, ताकि अल्टीमेटली जो पचहत्तर परसेंट लोग रिक्रूट नहीं हो पाए हैं परमानेंट सर्विस में, वो इस पैसे का सही इस्तेमाल कर सकें, चाहे वो छोटा बिजनेस स्टार्ट करना हो या फिर बाकी कुछ भी करना हो तो वो यहाँ पर कर सकेंगे। अब इसके अलावा इसके अंदर ये भी है कि इन केस ड्यूटी के दौरान किसी की मृत्यु हो जाती है, कोई शहीद हो जाता है, तो यहाँ पर उसमें एक करोड़ से ज़्यादा जो है उनको दिया जाएगा, उनके परिवार वालों को दिया जाएगा। बाकी की जो सेवानिधि पैकेज है, फुल पे हो गया, जितना सर्विस नहीं कर पाए वो भी मिलेगा। और इन केस मान लो डिसेबिलिटी हो जाता है, ठीक है, तो उस केस में भी चौवालीस लाख रुपए तक अग्निवीर को जो है दिया जा सकेगा। तो ये सारी चीजें थी, लेकिन क्वेश्चन ये है कि आखिरकार ये इतना कंटेंशियस क्यों था, क्यों इसको लेकर इतना ज्यादा विवाद हो गया था। आपने देखा होगा कई जगह हिंसा भी देखने को मिली थी, प्रोटेस्ट हुआ था। तो यहां पर बताया यह जा रहा है कि जो क्रिटिक्स है उनका यह कहना है कि पचहत्तर परसेंट जो रिक्रूट हैं जिनको परमानेंट सर्विस में नहीं लिया जाएगा उनका क्या होगा, उनको तो बस आपने ठंडे बस्ते में छोड़ दिया है। तो इसको लेकर सबसे बड़ा सवाल उठाया जा रहा था। फिर इसके अलावा यहां पर जो इस स्कीम के अगेंस्ट में है उनका कहना है कि देखिए यहां पर चार साल के बाद सरकार कोई रिक्रूटमेंट बेनिफिट मतलब रिटायरमेंट बेनिफिट नहीं दे रही है, क्योंकि जो परमानेंट सर्विस होता है जब वहां से आप रिटायर करते हो तो वहां पर आपको रिटायरमेंट बेनिफिट्स, पेंशन्स वगैरह मिलता है, तो इसके अंदर यहां पर नहीं है। प्लस साथ ही साथ डिमांड ये भी थी कि जो अपर एज लिमिट है, मैंने आपको बताया ना यहाँ पर रिक्रूटमेंट साढ़े सत्रह साल से लेकर इक्कीस साल तक के युवकों का किया जाएगा, लेकिन इसको लेकर सवाल उठाया जा रहा था और कहा जा रहा था कि अपर लिमिट तेईस साल कर देनी चाहिए। और इनफैक्ट आप देख सकते हो कि स्पेशली ये जो मुद्दा है वो जेडीयू के द्वारा क्यों उठाया जा रहा है बिहार के अंदर, मैं आपको ये भी बता दूं, क्योंकि इस स्कीम को लाने से पहले ये भी बोला जा रहा था कि जो इंडियन आर्मी है वो बिहार में भी हर साल सोल्जर्स का रिक्रूटमेंट करेगी बड़े पैमाने पर, और जिसमें ये भी बोला जा रहा था कि गांव-गांव में पचास से साठ लोग का ग्रुप बन सकता है, वो भी यहाँ रिक्रूटमेंट के लिए ट्रेनिंग कर सकते हैं। तो जेडीयू के लिए बिहार के अंदर इस स्कीम का काफ़ी मायने है, तो कहीं ना कहीं वो लोग चाहते हैं कि इस स्कीम के अंदर बदलाव किया जाए। तो क्वेश्चन अब यहाँ पर यह है कि सरकार इसको लेकर क्या प्लानिंग कर रही है, क्या सरकार बदलाव करना चाहती है या फिर खत्म कर देगी इस स्कीम, क्योंकि सरकार तो बनानी है एनडीए की, तो क्या अलाइस के दबाव में यहां पर सरकार कुछ बड़ा करने जा रही है? देखो यहां पर मुझे ऐसा लगता है कि इस स्कीम को तो खत्म नहीं किया जाएगा अभी के लिए, लेकिन इसमें कुछ बदलाव भी किया जा सकता है। जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट ने ऑलरेडी यहां पर कहा था कि अगर हमें एज लिमिट बढ़ाने की जरूरत पड़ी तो वो कर देंगे, इक्कीस साल से बढ़ाकर इसको तेईस साल भी किया जा सकता है। फिर इसके अलावा यहां पर जो चार साल के बाद सिर्फ पच्चीस परसेंट लोगों को ही परमानेंट सर्विस में लिया जाता है, उसके बजाय पचास परसेंट तक को हम सर, परमानेंट सर्विस में भी अगर लेना हो तो वो भी करने को तैयार हैं। तो ऐसा सरकार कह रही थी कि हम ये कर सकते हैं। अभी देखो ये डिसाइड नहीं हुआ है, लेकिन स्टिल जो डिफेंस मिनिस्टर है राजनाथ सिंह जी, उन्होंने मार्च में ही कहा था कि we are open to change. और साथ ही साथ यहां पर उन्होंने कहा कि सेना में यूथफुलनेस होनी चाहिए, the youth I feel are more enthusiastic, they are more tech savvy. तो वो इसके ऊपर फोकस कर रहे थे कि हमें यूथ की यहां पर आवश्यकता है। फिर इसके अलावा सेंट्रल गवर्नमेंट का यह भी कहना था कि जो भी अग्निवीर होंगे चार साल के बाद उनको हम गवर्नमेंट जॉब्स के अंदर भी प्रेफरेंस देंगे। इसके अलावा यहां पर उनके लिए स्पेशल तीन साल का जो बैचलर डिग्री प्रोग्राम है इग्नू के द्वारा, Indira Gandhi open national open university, वो भी यहां पर चलाया जाएगा। इनफैक्ट अगर आप अमित शाह जी का बयान देखोगे तो उन्होंने भी यहां पर कहा था कि सी सी ए पी एफ और आसाम राइफल्स के अंदर रिक्रूटमेंट में पहला प्रेफरेंस हम अग्निवीर को देंगे। तो सरकार इसमें बदला बदलाव करने के लिए ओपन है, लेकिन हाँ ये बात कहना कि ये खत्म हो जाएगा स्कीम, अभी तो शायद ये बिल्कुल भी नहीं लगता। लेट्स सी क्या होगा, लेकिन आपका क्या सोचना है इसको लेकर मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हैं which country hosted the sixth edition of exercise Ekatha? तो ये बेसिकली पिछले साल हुआ था ये एक्सरसाइज, ये कौन से देश के द्वारा होस्ट किया गया था आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can simply use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।